Hi guys, welcome to question bank craft. आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए फर्स्ट स्टाइल एक बहुत ही सुंदर सी जो है ऊनी पोशाक तैयार करने वाले हैं। ये जो पोशाक है हम एक सिंगल कलर में रेडी करेंगे, ब्लू कलर में, और उसके बाद ऊन को उस तरीके से सेट करने के बाद हम कोम्ब का यूज़ करके उसे फर स्टाइल में कन्वर्ट करेंगे, जो पूरा प्रोसेस आगे की वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा। एंड हमारे बाकी दो चैनल्स हैं, top standing and easy day to day life, जिनके लिंक्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन में होंगे। आप हमारे बाकी चैनल्स भी चेकआउट कर सकते हैं। चलिए फिर आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं इस पोशाक को ब्लू कलर में तैयार कर रही हूँ, आप इसके कलर्स अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। सबसे पहले आपको एक इस तरीके का ऊन का पीस ले लेना है। ये जो है पोशाक kanhaji के नेक पे यानी कि गले पे टाई की जाएगी, तो ये पीस आपको काफ़ी बड़ा लेना है। आपकी जितनी मतलब रिक्वायरमेंट होती है kanhaji के गले पे टाई करने की, उससे ज़्यादा बड़ा लेना है आपको ये वाला पीस। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने एक कार्डबोर्ड ले लिया है इस तरीके का, और अब इसके ऊपर हम वूल को रोटेट करने वाले हैं। ये देखिए ब्लू कलर की वही वूल मैंने ले ली है और इस कार्डबोर्ड के ऊपर मैं इसको रोटेट करूंगी। यहाँ पे मैं काफ़ी छोटे साइज़ के kanhaji के लिए पोशाक तैयार कर रही हूँ। एक या दो नंबर के kanhaji को ये पोशाक आराम से आ जाएगी। और मैं आपको राउंड्स यहाँ पे नहीं बता रही हूँ कि मैंने कितने लिए हैं, क्योंकि ये आपके kanhaji के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके kanhaji बड़े हैं तो आप थोड़ा बड़ा कार्डबोर्ड लेके उसके ऊपर ज़्यादा राउंड्स घुमाइएगा ऊन के। और एक बारी के लिए मुझे जितना ठीक लग रहा है मैं उतना घुमा के इसको कट कर लूँगी, क्योंकि आगे अगर और ज़रूरत पड़ी तो हम दोबारा कार्डबोर्ड पे रोटेट कर लेंगे। तो ये देखिए इसके ऊपर कुछ इस तरीके से मैं वूल को रोटेट करूँगी और उसके बाद किस तरफ से कट करना है वो भी यहाँ पे मैं आपको बता दूंगी। अभी यहाँ पे देखिए हमने ऊन को घुमा लिया है और इस ऊपर वाले साइड से हम इसको कट करेंगे। इस तरीके से पहले इकट्ठा बंच ले लिया पूरा, अब इसको सिजर से यहाँ से कट कर दिया। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एक पूरा ऊन का बंच हमारा तैयार है। काफ़ी सारे इसमें ऊन आ गए हैं। अब जो मैंने सबसे स्टार्टिंग में आपको एक ऊन का बड़ा सा पीस दिखाया था वो हम लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये वाला पीस ले लिया है और इसको थोड़ी दूरी पे छोड़ते हुए हमें बाकी ऊन के पीसेस को टाई करना है। कैसे करना है मैं बता देती हूँ। सबसे पहले इस बंच में से दो ऊन के पीसेस इकट्ठे उठा लिए हैं मैंने। इनको ऊपर नीचे से एकदम प्रॉपर कर लीजिए। थोड़ा सा अगर इनप्रॉपर है तो भी चलेगा, क्योंकि बाद में ड्रेस का जितना भी एक्स्ट्रा रहने वाले हैं पीसेस उनको हम प्रॉपरली ट्रिम भी करेंगे। अब लूप बनाना है, बाकी नीचे वाली ऊन को लूप के अंदर से पास आउट करना है और इसको इस तरीके से खींचना है। मैं एक और बारी आपको बता देती हूँ।
दो ऊन के पीसेस को इकट्ठा उठाइए, नीचे से मैच कीजिए, यहाँ पे एक लूप बन जाएगा। इस लूप को कुछ इस तरीके से प्लेस करना है। ये वालों को हमें लूप के अंदर से पास आउट करना है। अब नीचे की तरफ इसको खींचेंगे तब ये इस तरीके से डिज़ाइन बन जाएगा। और इनको एकदम इकट्ठे आपस में लेते हुए आपको रखना है। ये मैं क्लोजअप से भी आपको दिखा रही हूँ ताकि इजीली समझ में आ जाए। ये चार ऊन के पीस नीचे की तरफ आएंगे, इनको लूप से पास करेंगे इस तरीके से और उसके बाद एकदम टाइटली जो है आपको इसको खींचना है। अब मैं पूरा कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाऊंगी। अब यहाँ पे देखिए मैंने एक बारी के लिए इतना घेरा रेडी किया है और मैं बता देती हूँ kanhaji को नेक पे इसको कैसे टाई करना होगा। तो एक बार के लिए मैंने यहाँ पे कलर का बॉक्स ले लिया है और कलर बॉटल लिया है, इसको मैं इस तरीके से रख रही हूँ। यहाँ पे आपको इसको ऐसे करके टाई करना है। अगर आपको लगे कि ये अभी भी अच्छे से फिट नहीं आ रहा है, कुछ और पीसेस ऐड करने की ज़रूरत है, तो आप सेम प्रोसेस कर सकते हैं, उनका बंच तैयार करके इस पे टाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने अपने नी यानी कि घुटने के ऊपर एक कॉटन क्लोथ बिछाया है और उसके ऊपर हमने ड्रेस को रख लिया है। अब ये वाला जो एरिया है इससे आपको एकदम टाइटली अपनी उंगलियों से पकड़ के रखना है ताकि जब हम इसके ऊपर कोम करेंगे तो कोई भी ऊन का पीस जो है निकल ना जाए। तो इस तरीके से एकदम टाइटली मैंने पकड़ा है और अब यहाँ पे मैं कोम करूंगी इस तरीके से, जिससे क्या है ये जो ऊन है धीरे धीरे खुलने लगेगी और एकदम से फर टाइप का जो है ये तैयार हो जाएगा। That's why मैंने थंबनेल पे भी और टाइटल पे भी मेंशन किया था कि ये kanhaji की हमने फर वाली ड्रेस तैयार की है। ऐसा आपको तब तक करना है जब तक इसके सारे ऊन जो है अच्छे से खुल नहीं जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने थोड़े बहुत जो है सेक्शंस पे इसको डिवाइड किया है। इकट्ठा नहीं होगा ये इजीली, आपको थोड़े थोड़े जो है सेक्शंस पे इसको लेना होगा। जैसे कि एक सेक्शन में मैंने इतना ऊन का बंच लिया है, इस पे इस तरीके से कोम्ब करना है और फिर ये ऐसे करके खुलते जाएगा। अब मैं कंप्लीट घेरे पे सेम चीज़ करूंगी कोम्ब करके और उसके बाद आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये किस टाइप से आया था। इसको जब आप ऐसे कोम करोगे तो कोम पे हल्के हल्के ये ऊन के पीसेस आ जाएंगे जिन्हें आप हटा हटा के कर सकते हो। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और ये देखिए ये हमारा कंप्लीट घेरा कुछ इस तरीके का दिखाई दे रहा है। सारी की सारी ऊन को मैंने कोम यानी कंघे की मदद से अच्छे से खोल लिया था। और अब आप ऐसा कर सकते हैं कि घेरे को सेट करने के बाद आप सिजर की मदद से एक्स्ट्रा ऊन को कट कर सकते हैं, तब ये जो घेरा एकदम परफेक्ट राउंड में आएगा। अब मैं इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर रही हूँ क्योंकि ऑब्वियसली kanhaji की ड्रेस है तो डेकोरेशन होना तो चाहिए ही। यहाँ पे मैंने फ्लावर शेप में जो है ऑरेंज कलर के स्टोन्स लिए हैं, इनको मैं इस ड्रेस के ऊपर इक्वली गैप मेंटेन करते करते पेस्ट करूंगी ग्लू की मदद से। पेस्ट करने के लिए आप फेविबॉन्ड, फेविकॉल कुछ भी यूज़ कर सकते हैं।
फैब्रिक ग्लू भी ले सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से एकदम इक्वली गैप मेंटेन करके हम इनको पेस्ट करते जाएंगे। डेकोरेशन की चीज़ें आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। आपके पास कोई दूसरे टाइप के स्टोन्स हो आप वो ले सकते हैं, या फिर जैसे स्टोन लेस होती है उसका भी स्क्वायर में एक लेयर कट करके वो भी आप लगा सकते हैं, छोटे छोटे पीसेस। kanhaji को पहनाते हुए ये कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। एंड देखिए फ्रेंड्स, फाइनली laddu gopal की बहुत ही सुंदर सी फर स्टाइल ड्रेस बनके तैयार है। यहाँ पे मैंने एक बॉटल लिया है और उसके ऊपर मैं ये ड्रेस आप लोगों को टाई करके दिखा रही हूँ। ये बॉटल यहाँ पे मैंने इसलिए लिया है ताकि मैं आपको आइडिया दे सकूँ कि आप जब अपने kanhaji की नेक पे इसको टाई करोगे तो वो किस तरीके के दिखाई देंगे, मतलब बहुत ही प्यारे लगेंगे kanhaji. और साथ में ये ड्रेस बहुत ही गर्म रहने वाली है, इसमें से kanhaji को बिल्कुल भी ठंड नहीं लगेगी क्योंकि इससे उनकी पूरी बॉडी कवर हो जाएगी। I hope आज का वीडियो देख के आप लोग को मज़ा आया होगा और ये आइडिया भी आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि ये आइडिया आप लोगों को कैसा लगा। कोई भी डाउट्स या सजेशंस हो तो वो भी आप हमारे साथ कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। एंड हमारे बाकी चैनल्स के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में होंगे, आप लोग ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ गाइस, ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत सारे वीडियोस मैंने पहले भी दिए हैं kanhaji के रिलेटेड, बहुत सारी डिज़ाइन की ड्रेसेस और आगे भी देने वाली हूँ। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, Hare Krishna, Radhe Radhe.